इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें आंद्रप्यदेश में मचली और दूसरे खाद्य पदार्थों के फूड प्रोसेसिंग के लिए 100 इंडस्टियल पार्क बनाए जाएंगे इन पार्कों को फूड प्रोसेसिंग यूनिट के तौर पर डवलप किया जाएगा जिसमें मचली के साथ साथ दूसरे खाने के सामानों को प्रोसेस करने वाली यूनिट लगेंगी एक पार्क को करीब 100 एकर जमीन पर बनाये जाएगा इस तरह राज्य में करीब 100 पार्क बनाने की योजना है आंध्यपदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबु नाइडू ने राज्य भर में खाद्य प्रसंसकरण, मचली, बागवानी, आधारित, औध्योगिक विकास पार्कों को बनाने के लिए अधिकारियों को प्लान तयार करने के निर्देश दिये हैं इस पहल का उद्देश राज्य में 100 अध्योगिक पार्क बनाना है जिससे राज्य में आर्थिक विकास और अध्योगी करन को बढ़ावा मिले मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नाइडू ने ये भी कहा कि राज्य में इस तरह के पार्क विक्सित करने के लिए अनुकूल माहौल है उद्ध्योग और MSME विभाग के साथ हुई मीटिंग में उन्होंने का कि इस तरह के पार्क बनाने के लिए पूरी योजना तयार की जाए इस मीटिंग में उन्होंने ये भी कहा कि इंड़स्टियल पार्क जो राज्य में चल रहे हैं उनको रिव्यू किया जाए और साथ ही इस तरह के कितने पार्क बनाए जा सकते हैं इस बारे में भी प्लान मांगा है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें आंद्रपेदेश में मचली और दूसरे खाद्य पदार्थों के फूड प्रोसेसिंग के लिए 100 इंड़स्टियल पार्क बनाए जाएंगे इन पार्कों को फूड प्रोसेसिंग यूनिट के तौर पर डवलप किया जाएगा जिसमें मचली के साथ साथ दूसरे खाने के सामानों को प्रोसेस करने वाली यूनिट लगेंगी एक पार्क को करीब 100 एकड जमीन पर बनाये जाएगा इस तरह राज्य में करीब 100 पार्क बनाने की योजना है आंद्रपदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबु नाइडू ने राज्य भर में खाद्य प्रसंसकरण, मचली, बागवानी, आधारित, उध्योगिक विकास पार्कों को बनाने के लिए अधिकारियों को प्लान तयार करने के निर्देश दिये हैं इस पहल का उध्योग और MSME विभाग के साथ हुई मीटिंग में उन्होंने का कि इस तरह के पार्क बनाने के लिए पूरी योजना तयार की जाए इस मीटिंग में उन्होंने ये भी कहा कि इंड़स्टियल पार्क जो राज्ज में चल रहे हैं उनको रिव्यू किया जाए और साथ ही इस तरह के कितने पार्क बनाए जा सकते हैं इस बारे में भी प्लान मांगा है तो उगाना है